अभी हम खड़े हैं सूरत शहर की लाजपोर जेल के पास। यही लाजपोर जेल है। यहाँ करीबन नारायण साईं जी करीबन पाँच सालों से बंद है और उनके पिताजी आसाराम जी बापू जोधपुर की जेल में बंद है। अभी थोड़े दिन पहले ही 25 अप्रैल को एक जोधपुर सेशन कोर्ट ने एक फैसला सुनाया। उनमें बापू को आजीवन कारावास की सजा हो गई। देश के अलग अलग भागों से अलग अलग कोनों से यहाँ सूरत सेशन कोर्ट में नारायण साईं जी के भक्त लोग दर्शन करने आए। आइए उनसे जानते हैं कि बापू को आजीवन कारावास की सजा होने के बाद भी भक्तों के प्रति उनकी आस्था, श्रद्धा और विश्वास क्या रखता है। आ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राहुल पंचाल है, मैं गोधरा से हूँ।
गोधरा से आए हो, यहाँ आज किस लिए आना हुआ?
मैं आज नारायण साईं जी के दर्शन के लिए आया था और उनके दर्शन के लिए आया हूँ।
नारायण साईं जी के आप दर्शन करने आए हो। नारायण साईं जी यहीं लाजपोर जेल में करीबन पाँच सालों से बंद है। उनके पिताजी आसाराम जी बापू को आजीवन कारावास की सजा हो गई। क्या कहोगे उसके बारे में?
बापूजी हमेशा बोलते हैं कि हमें न्यायपालिका पे पूर्ण भरोसा है। वो पहले भी बोलते थे, आज भी बोल वही बोल रहे हैं कि हमें न्यायपालिका पे पूर्ण भरोसा है। और जहाँ तक वो जेल की बात है तो वो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि प्रत्यक्ष जो हमारा अनुभव होता है उसके कोई प्रमाण की कोई ज़रूरत है।
आ, कितने सालों से जुड़े हो आसाराम जी बापू?
मैं करीबन पंद्रह बीस साल से बापूजी के सानिध्य में आ रहा हूँ।
बीस साल से आप जुड़े हो, बीस साल से आश्रम जा रहे हो, जो आरोप लग रहे हो उसमें कितनी सच्चाई है?
आरोप में एक परसेंट भी कोई सत्यता नहीं है। जो भी है षड्यंत्रकारियों और विदेशी ताकतों ने एक हथगंडा बना के उनको फंसाया गया हुआ है।
बीस सालों से आप जा रहे हो वहाँ, क्या होता है आसाराम बापू आश्रम के अंदर?
आशाराम जी बापू के आश्रम में आज भी आप देखते हो तो कई जगह कई, कई लोगों को पता नहीं होता है कि आज भी कई पे गरीब परिवारों में राशन कार्ड दिए गए हुए हैं। ये शायद कई किस लोगों को पता नहीं हो, राशन कार्ड दिए गए हुए हैं और राशन कार्ड में हर महीने उनको गरीबों को अनाज बांटा जाता है। वो ऐसी बहुत सारी प्रवृत्ति हो और सेवा की प्रवृत्ति चल रही है। तो और दूसरी बात कि जो धर्मांतरण का जो सबसे बड़ा इश्यू है, तो धर्मांतरण के लिए बापूजी बहुत लड़े हैं और आज इसी का परिणाम बापूजी खुद भुगत रहे हैं। लेकिन बापूजी पहले भी बोलते हैं कि धर्म सत्य परास्त हो परेशान हो सकता है लेकिन परास्त नहीं हो सकता। और बापूजी को जेल कोई मायने नहीं रखता, बस उनको उनकी सेवा है वो बढ़िया है, वही आगे।
बीस सालों से जा रहे हो, बीस साल पहले के जीवन कैसा था? बापू साईं से जुड़ने के बाद जीवन में क्या परिवर्तन आया?
20 साल पहले जब से बापूजी से नहीं जुड़े थे तब समझो एक व्यवहारिक जीवन है में कुछ खास नहीं लग रहा था, लेकिन जब से बापूजी से जुड़े एक आध्यात्मिक, सामाजिक, धार्मिक सभी तरह की उन्नति हुई है, सभी तरह की उन्नति हुई है, सामाजिक भी, आध्यात्मिक भी। और बापूजी ने जो अच्छे रास्ते दिखाए और सत्य के रास्ते पे चलने को बताए, उसे जीवन में बहुत परिवर्तन आया है और हम बहुत खुश हैं।
बापू को आजीवन कारावास की सजा हो गई। आसाराम जी बापू नारायण साईं जी दोनों जेलों के अंदर बंद है। क्या आज भी भगवान मानते हो बापू साईं को?
बिल्कुल, क्यों नहीं। बापूजी ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या जीवो ब्रह्म ना पर बोलते, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या है और जीवात्मा और परमात्मा दोनों एक है। और सदगुरु जैसे पूज्य बापूजी से जिसे मिले हो, वो उसकी बात ही निराली है।
श्रद्धा में कितनी कमी आई बापू पे फैसला आने के बाद?
हमारी श्रद्धा कोई कोर्ट या तो फिर कोई पुलिस तो डिसाइड नहीं करेगी हमारी श्रद्धा क्या है। हमारी श्रद्धा पहले भी ऐसी थी, आज भी है और भविष्य में वही रहेगी, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।
बीस सालों से जा रहे हो, कुछ तो हुआ होगा, तभी तो दिखाया जा रहा है, तभी तो आरोप सिद्ध हुए, तभी तो बापू को आजीवन कारावास की सजा हुई।
आरोप आरोप लगाने वाले लगाते हैं षड्यंत्रकारी। अरे सतयुग में और त्रेता युग में भी कई आरोप लगे, संतों पर लगे, कई संतों पे भी लगे, कई लोगों पे भी लगे। तो ये तो कलयुग है। राक्षस लोग के राक्षस वृत्ति वाले जो लोग होते हैं वो लगाते आरोप, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन उस टाइम भी धर्म का ही विजय हुआ था और आज भी होगा होगा होगा। और हमारे पूज्य बापूजी और साईं जी को न्याय मिलेगा और हमारे बीच सबके साथ आएंगे, सबके बीच जरूर आएंगे और सबको दर्शन देंगे।
आ, क्या नाम है भैया आपका?
लाल सिंह ठाकुर मेरा नाम है।
कहाँ से आए हो?
मैं अभी तो बड़ौदा आश्रम से आया हूँ और पंद्रह बीस सालों से आश्रम में रह रहा हूँ।
आप बड़ौदा आश्रम में पंद्रह बीस सालों से रह रहे हो, बापू पे जो आरोप लगे उसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
बापूजी पे जो आरोप लगे हुए हैं वैसे तो ये निराधार है और बापूजी ने इसके बारे में पहले ही बता दिया था कि हम जिस तरह से धर्मांतरण पे रोक लगा रहे हैं तो विदेशी जो लोग हैं वो हमारे ऊपर तरह तरह से अच्छा और तरह तरह से गतिविधियां बना रहे हैं और हमारे ऊपर लांछन लगाने की कोशिशें कर रहे हैं। और उसी के तहत जो पॉस्को एक्ट बनाया हुआ था, पॉस्को एक्ट बापूजी ने उसके पहले ही बोला हुआ था कि पॉस्को एक्ट जो बनाया हुआ है वो हमारे को ही फंसाने के लिए बनाया जा रहा है, ऐसा लग रहा है। और अभी भी कुछ दिनों पहले जब बापूजी को सज़ा दी जा रही थी उसके कुछ दिन पहले ही रैप पे जो नए नए एक्ट बनाए जा रहे थे वो भी बड़े विचित्र तरीके से बनाए जा रहे थे। लेकिन आपने देखा होगा कि बापूजी पे जो ब्लेम लगाया हुआ है, ऐसे ब्लेम तो कईयों पे लगे हुए हैं, पर उनको सज़ा नहीं हुई, बापूजी को सज़ा सुनाई जी विशेष रूप से।
पंद्रह सालों से आश्रम में रह रहे हो, वहाँ क्या गतिविधियाँ होती है?
वहाँ पे सुबह ध्यान भजन होता है, लोग सुबह जल्दी से उठते हैं, वहाँ जो साधक लोग रहते हैं, फिर दिनचर्या अपनी सेवा साधना करने के बाद में लोगों के गतिविधि दैनिक दिनचर्या को बनाए रखे हुए हैं, वहाँ पे सेवा करते हैं। दूसरी बात, मैंने देखा है कि बापूजी एक चींटी को भी सोचते हैं कि ये चींटी कहीं मेरे पैर में ना चली जाए। मेरा खुद का अनुभव, मैंने बापूजी को स्वयं देखा है कि एक पागल कुत्ता बापूजी को देखकर भौंक रहा था तो बापूजी ने उस कुत्ते का भी इलाज किया था, मेरे सामने की बात है। तो बापूजी पे जो ब्लेम लगाया हुआ है ये तो निराधार है और बापूजी को फंसाने के पीछे इसमें विदेशी ताकतें और हमारे यहाँ की जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उन सबका इसमें हाथ है। और अभी तो भली बोलने की बात नहीं है कि ये तो राजनीतिक षड्यंत्र हो गया बहुत बड़ा।
पंद्रह सालों से रह रहे हो, बापू को आजीवन कारावास की सजा हो गई। पहले तो भक्त बोलते थे कि आरोप सिद्ध नहीं हुआ, अभी तो आरोप सिद्ध हो गया, बापू जेल के अंदर बंद है। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि अब पंद्रह साल से रह रहे, हमारा जीवन ऐसे ही चला गया पंद्रह साल और अब घर चले जाए।
ना, ऐसा कुछ नहीं है। हमने तो अपना जीवन बापूजी को और अपनी सनातन संस्कृति के लिए समर्पित किया हुआ है और हमें उसमें वास्तविकता दिख रहा है। ऐसा नहीं कि हमारे मन में कोई संकल्प विकल्प हो रहे हैं कि नहीं हम अब छोड़ के घर चले जाएं। हम तो अभी भी टिके हैं और सामने आने वाली परिस्थिति का सामना भी डट के करेंगे।
ये, ये परिस्थिति आई, बापू को आजीवन कारावास की सजा हुई, श्रद्धा में कमी नहीं आई क्या?
श्रद्धा में कमी का क्या है, इसमें हमारा खुद का अनुभव बहुत सारा है धर्म के प्रति, तो हम इसमें श्रद्धा की कमी की क्या बात है। और हमें हमारे बापू पे विश्वास है ना, हमें हमारे साईं जी पे विश्वास है कि हमारे साईं जी के को ब्लेम के और उन पे झूठा आरोप लगाकर उनको फंसाया गया है और जेल में रखा गया है।
पंद्रह सालों से रह रहे हो तो क्या देख के आश्रम में आए थे, ऐसी क्या गतिविधियां देख के आश्रम में आए थे?
जी, हम यहाँ पे जो धार्मिक और हमारी संस्कृति के प्रति जो गतिविधियां चल रही थी और हमारे पूज्य बापूजी को देखकर हम आश्रम में आए हुए थे। हमारी फैमिली भी बापूजी से जुड़ी हुई है और उनकी श्रद्धा बापूजी पे
अब फैमिली बोलती नहीं कि अब तो बापू जेल चले गए, अब आजीवन कारावास की सजा हो गई, घर आ जाओ।
ना, हमारी फैमिली का बापूजी के प्रति बहुत श्रद्धा है, भक्ति है, विश्वास है। दूसरे लोग इसमें जो लोगों को बापूजी से या बापूजी की संस्थान से प्रॉब्लम होती है वो लोग हमको बोला करते हैं, लेकिन उनका हमारे ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि हमें हमारे बापूजी पे पूर्ण विश्वास है।
आइए और लोगों से बात करते हैं। क्या नाम है भैया आपका?
निखिल गिरी, मैं लातूर महाराष्ट्र से आया हूँ।
यहाँ किस लिए आना हुआ?
मैं पूज्य नारायण साईं जी के दर्शन के लिए आज मैं आया था।
कितने सालों से जुड़े हो आसाराम जी बापू नारायण साईं जी?
मैं मैं और मेरा परिवार करीब पंद्रह साल से बापूजी और साईं जी से जुड़ा है।
पंद्रह सालों से जुड़े हो, बापू पे साईं पे चरित्र हनन का आरोप लगा, आसाराम जी बापू को आजीवन कैद की सजा हो गई, क्या कहोगे उसके बारे में?
देखिए, अगर हम इतिहास को देखते हैं तो कई सारे बहुत बड़े संत हो गए, जैसे गौतम बुद्ध, उनके ऊपर भी लांछन लगाए गए, आरोप लगाए गए, क्या वो साबित हुए? नहीं। संत है, संत के ऊपर तो अन्याय होगा ही, ये कलयुग में लिखा है। हम जोधपुर सेशन कोर्ट का सम्मान रखते हैं, लेकिन हमारा जो अनुभव है बापूजी साई जी के प्रति, वो सेशन कोर्ट के निर्णय के परे है, बड़ा है। सेशन कोर्ट ने गलती की है तो हाई कोर्ट सुधार लेगी, हमें विश्वास है। और रही बात श्रद्धा की, तो बापूजी हमारे कल भगवान थे, आज है और आगे भी रहेंगे।
बापू बापू से नहीं जुड़े थे, उसके पहले जीवन कैसा था, बापू से जुड़े उसके बाद जीवन में क्या परिवर्तन आया?
हम देखिए, मैं पाँचवीं था, पाँचवीं में था, पाँचवीं कक्षा में, तब मैंने दीक्षा लिया था, लेकिन उसके बचपन से, हाँ, मैं उनके बाल संस्कार में गया।
मतलब बचपन से जा रहे हो।
बाल संस्कार में जाने की वजह से मुझे भारतीय संस्कृति की रक्षा करने की प्रेरणा मिली। मेरा जीवन ओजस्वी तेजस्वी हो गया। आज मैं हर किसी के काम में मदद करता हूँ, सहयोग करता हूँ। मेरे दिल में एक सद्भाव है, मैं किसी की मदद करना चाहता हूँ। ये सारे गुण जो मेरे अंदर विकसित हुए हैं, ये सिर्फ बापूजी और साई जी के सिखाए हुए ज्ञान की वजह से हुए। मैं उनको कभी नहीं भूल सकता, भले डिसीजन कोई भी हो।
हमें फर्क नहीं पड़ता।
बचपन से जा रहे हो आप, पांचवी कक्षा में पढ़ते थे तब से जा रहे हो, तो क्या कभी ऐसी कोई गतिविधियां देखी थी कि आश्रम में ऐसी कोई गतिविधियां होती है?
नहीं, जब मैं आश्रम में जाता था तब मैं देखता था कि आश्रम के द्वारा खाली बाल संस्कार की, ऋषि प्रसाद की, युवाओं को ओजस्वी तेजस्वी बनाने के मार्गदर्शन खाली चलता है, ना कि ये तांत्रिक वगैरह विद्या जो बताते हैं ना मीडिया वाले, वैसा कुछ नहीं चलता है।
भक्त
देखिए, अगर कुछ चलता गलत तो आठ कोटि साधक क्या जाते बापूजी के आश्रम में? ये भी एक बड़ा प्रश्न है जो कि जनता को इसके बारे में सोचना चाहिए।
श्रद्धा में कितनी कमी आई बापू?
जब बापूजी को शिक्षा हुई तब और श्रद्धा बढ़ गई है हमारी। हमें मालूम है हमारे बापूजी निर्दोष है और निर्दोष होकर ही बाहर आएंगे, आएंगे, ये हमें पूरा विश्वास है।
क्या कहोगे देश के प्रशासन से, सरकार से क्या मांग करोगे?
देखिए, सरकार किसी की भी हो, कांग्रेस की हो, बीजेपी की हो, बापूजी ने हमें एक ही सिखाया है, अहिंसा परम धर्म। हम किसी का विरोध नहीं करते, कुछ नहीं करते, लेकिन हमारे प्रशासन से एक ही मांग है कि आप एक राष्ट्रपति के द्वारा एक टीम कमेटी गठित करो और उन, उनके द्वारा एक जांच करो कि हिंदू साधु संतों पर ही बलात्कार के आरोप क्यों होते हैं, क्यों होते हैं। अगर हिंदू संत ऐसे एक एक करके अगर खत्म होते जाएंगे तो हिंदू धर्म नष्ट हो जाएगा। अगर हिंदू धर्म नष्ट होगा तो भारतीय संस्कृति की रक्षा करना इम्पॉसिबल है।
भक्तों का दिल क्या बोल रहा है, बापू आएंगे क्या?
भक्तों का दिल तो बोल रहा है कि बापू आएंगे आएंगे और उनको आने से कोई नहीं रोक सकता है। हाई कोर्ट में उनको न्याय मिलेगा, है हमें पूरा भरोसा है।
आपने देखा लगातार भक्त लोग देश के अलग अलग कोनों से, अलग अलग भागों से नारायण साईं जी के दर्शन करने आते हैं और भक्त लोग एक ही बोल रहे हैं कि हमारे बापू हमारे साईं निर्दोष है। और आज आसाराम जी बापू को आजीवन कारावास की सजा होने के बाद नारायण साईं जी को जेल के अंदर बंद रहने के पाँच साल हो गए, तो भी आज भी भक्तों के लिए आसाराम जी बापू नारायण साईं जी भगवान से कम नहीं है। कैमरामैन अंजनी के साथ नीलेश ठक्कर, लाजपोर सूरत जेल से रफ्तार न्यूज़।